ये मैंने अपनी बेटी के लिए करा है ताकि मैं उसके लिए कुछ कर सकूँ। ये एफडी की तरह है जो 12 साल में तैयार होनी है। ये चंदन का पौधा सफ़ेद चंदन है जो कि 12 साल में तैयार होता है। लाल चंदन तैयार होता है 15 साल में। सफ़ेद चंदन वहाँ लगता है जहाँ पीएच साढ़े सात से ऊपर की है और लाल चंदन वहाँ लगता है जहाँ पे पीएच साढ़े छः से नीचे है। लाल चंदन लगने में ज़्यादा टाइम लगता है बनने में और सफ़ेद चंदन कम टाइम लगने में कम। सफ़ेद चंदन एक पैरासाइट पौधा है, ये अकेला नहीं लगता। जहाँ भी अकेला सफ़ेद चंदन लगेगा वो मर जाएगा, इसलिए इसके साथ एक पौधा और लगाते हैं जिससे ये अपनी खुराक ले सके। इसके साथ जो पौधे लगते हैं, एक तो लगता है मलाई डूबिया, एक लगता है सरू, सिट्रिक्स फ्रूट जितने भी हैं लग सकते हैं, बट हम उसको नहीं लगाते हैं क्योंकि ये पौधे तीन से चार साल में चंदन इनको मार देता है। एक एकड़ में आपके साइज़ के हिसाब से पौधे लगते हैं। कई एकड़ छोटे होते हैं, जैसे राजस्थान में वहाँ 300 पौधे लगते हैं। हमारे हरियाणा पंजाब में भी अलग अलग साइजेस हैं, मैक्सिमम 500 पौधे लग जाते हैं चंदन के एक एकड़ में, और आधे उससे आधे लगते हैं होस्ट प्लांट। आज का रेट करीब तीस हज़ार रुपये किलो है। गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि 10 परसेंट हर साल ये इंक्रीज़ हो और आने वाले टाइम में 12 से 15 साल में पर केजी 50 से साठ हज़ार रुपये किलो निकल जाएगा। तो आज के रेट के हिसाब से पर पौधा पाँच से छः लाख रुपए का है और आने वाले टाइम के हिसाब से पर पौधा आठ से दस लाख रुपए का है। हम चंदन का पौधा एक सौ पच्चीस रुपये का देते हैं जो कि दो साल का है। एक साल का पौधा मर जाता है, हमारे एनवायरनमेंट में सूटेबल नहीं होता, इसलिए हम किसान को कभी छोटा पौधा नहीं देते हैं। दो साल का पौधा आपको एक सौ पच्चीस रुपये का मिलता है। साथ में हम किसान भाइयों को सारा समझाते हैं कि कैसे पौधे लगाने हैं, आपको क्या-क्या करना है, दवाई कैसे डालनी है। दवाई लगभग आपकी तीन से चार हज़ार रुपये की दवाई छः महीने तक निकल जाती है, तो इतना ज़्यादा इस पे खर्चा भी नहीं है। सिर्फ आपको इस पे गोडी करनी है, सफाई करनी है। कीटनाशक और बीमारियों की दवाई हम जो देते हैं उसी में ही होती है। अगर आप रेगुलर दवाई डालते रहते हो तो आपके कीटनाशक और कोई बीमारी नहीं आती है। वो हम सारा समझाते हैं कि कैसे, क्योंकि हर सॉइल कंडीशंस अलग हैं, हर सॉइल अलग है, तो हम किसान से पूछते हैं कि आपकी सॉइल कैसी है, कैसे मॉइस्चर है आपकी, चोवा कितने पर है, उसके हिसाब से हम हर किसान को गाइड करते हैं। और जो हमारा सक्सेसफुल रेशो आता है वो 90 परसेंट अबव से आता है, मतलब हर किसान के 90 परसेंट से ज़्यादा पौधे चलते हैं।
आ, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जहाँ पे भी बर्फ़ नहीं डलती है वहाँ पे आप ये पौधे लगा सकते हैं। राजस्थान में भी लगा सकते हैं, हमने बीकानेर में भी लगाए हुए हैं, वहाँ भी चल रहे हैं पौधे। बट आपको पहले समझना पड़ेगा कि चंदन को क्या-क्या चीज़ चाहिए, उसके हिसाब से ही आपको चंदन लगाना है। हमने लुधियाना में सात एकड़ लगाए, करनाल में तीन एकड़, आपके यूपी पीलीभीत में पौधे लगा रखे हैं, भिवानी में पौधे लगा रखे हैं। कोई भी ऐसी लोकेशन नहीं है जहाँ पे हमने पौधे नहीं लगा रखे हैं और हर जगह ही पौधे चल सकते हैं, चल रहे हैं। किसान भाई हमसे उस किसान का नंबर भी ले सकते हैं जिसने अपने यहाँ पर चंदन की खेती करी हुई है। जैसे आप सोचते हो कि मैंने दस किले लगाने हैं चंदन के, तो दस किले में से पाँच किले हमेशा खाली ही रहेंगे। उसमें आप अपनी पाँच किले में जो आपकी इनकम आती है, रेगुलर खेती है, वो आप बरकरार रख सकते हो। सिर्फ आपको जीरी और गन्ना नहीं करना है, मल्टी क्रॉपिंग आप चंदन के साथ कर सकते हो। सर हम लगाते हैं बारह बाय पंद्रह पे। पंद्रह वाला फुट वाला बेड होता है जो कि हमेशा ही खाली रहेगा। इसमें आप कोई भी सब्जी लगा सकते हो, गेहूँ लगा सकते हो, पशुओं का जो घास है वो भी लगा सकते हो। 2017 से पहले ये पौधा सरकार के अनुमति के बिना नहीं लगा सकते थे। 2017 के बाद आप ये पौधा आपको लगाना है, बट आपको सरकार को बताना है। जो प्रोसीजर है, जैसे पटवारी है, आपको उससे लिखित में लेवाना है और आपको प्रोसीजर पूरा समझाया जाएगा कि कहाँ कहाँ पे जाके आपको बताना है कि मैंने चंदन का पौधा लगा रखा है। इसके साथ इस पौधे पे सब्सिडी भी आ रही है। सरकार एक एकड़ पे तीस हज़ार की सब्सिडी भी दे रही है, तो किसान भाई इस पर सब्सिडी भी ले सकते हैं।
जो सिंचाई का रहता है, कैसे सिंचाई कैसे की जाती है?
सिंचाई के लिए जब आपको हम दो साल का पौधा देते हैं, सिर्फ आपको उसके छः से आठ महीने ध्यान रखना होता है। ध्यान में भी क्या है कि उसकी नमी बरकरार रहे। इसके अलावा इस पौधे को ऐसा कुछ नहीं चाहिए होते, सफाई रखनी होती है। ये पौधा ऑटोमेटिक ही ग्रो करने लग जाता है। हाँ, ये नॉर्मल खेती नहीं है, ये दुनिया का सबसे महँगा पौधा है और सबसे डेलिकेट पौधा भी है। हमने इसको जो इसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो इसको चाहिए पौधे को, वो देनी है। अगर हम वो चीज़ इसको देंगे तो ये पौधा चलेगा। ये नॉर्मल पौधा नहीं है जैसे आप पॉपुलर लगाते हो या शीशम लगाते हो, ये वैसे नहीं चलता, इसका अलग प्रोसीजर है।
छोटे किसान दस पौधे से भी शुरू कर सकते हैं। आप एक एकड़ के सिर्फ एक साइड ही पौधे लगाएं। मुश्किल से पंद्रह हज़ार खर्चेंगे तो आपको सौ चंदन के पौधे मिल जाएंगे और साथ में होस्ट प्लांट्स भी। तो आप एक साइड में ही लगाएं, पूरा एकड़ अपनी खेती करते रहें। अगर यही सौ पौधे भी तैयार हो गए तो ये आपको कम से कम आठ से दस करोड़ रुपए दे जाएंगे बारह साल में। आज के रेट के हिसाब से आपको पाँच से छः करोड़ रुपए मिलेंगे।